अगर हम दही को इस तरीके से अपने चहरे के उपर लगाते हैं तो ये हमारी स्किन को लंबे समय तक रिंकल्स और फाइन लाइन से दूर रख सकता है यानि कि हमारी स्किन को यंग रख सकता है जवा रख सकता है यूथ पूल रख सकता है और अगर चहरे के उपर एकने मुहा स स्किन टोन निकल रहे हैं तो यह उसको करेंगा। और अगर सन बन से परेशान हो अपनी इवन सकिन टोन से परेशान हो यह आप की स्किन एक सार करेगा और आपको सन बन से भी छुटकारा दिलाएगा। नमस्ते जी आप सबी का आपके अपने चैनल beauty with nature बाय सुनीता सैनी में बहुत-बहुत स्वागत है कैसे हो आप सर मैं उमीद करती हूँ आप सब लोग खूश होंगे तो चलिए अपना face pack बना लेते हैं face pack बनाने के लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ एक चमच दही एक चमच हमने दही ले लिया अब मैं इसमें एड कर रही हूँ ग्रीन टी फ्रेंट्स आपके पास जो भी ग्रीन टी है आप वह वाली ग्रीन टी ले लिजी अगर खुली है तो खुली ले लिजी आदा चमच के करीब ठीक है जी ग्रीन टी बी एंटी एजिंग से भरपूर होती है यह हमारे चेहरे से एकने मुहासों को दूर रखती है अब मैं इसमें एड करीओ एक कैपसुल विटामिन ई ओयल का अगर आप विटामिन ई ओयल नहीं डालना चाहते अगर आपको सूट नहीं करता तो आप चा अगर आपकी स्किन ओयली है तो आप आदा चमच बेसन लीजिए आदा चमच मुलतानी मिट्टी लीजिए फिर आप इसका इस्तेमाल कीजिए क्योंकि यह जो बेसन और मुलतानी मिट्टी है यह हमारे चेहरे से एक्सस ओयल को निकालता है यह उस ओयल को निकालता है जिसकी नेचरल ओयल को बिल्कूल भी नहीं छेड़ता फ्रंट जब भी आपने इस फेस्पेक को लगाना है आपने इसको आदा घंटा पहले बनाका रख लेना है ताकि इसमें हमने जो ग्रीन टी एड़ की है वो अपनी सारी गुड़नेस इस दहीं के अंदर छोड़ दे ठीक है जी लास्ट में मैं एड़ करी हूँ चुटकी भर कस्तूरी हल्दी फ्रंट चुटकी भर हल्दी लेनी है जादा हल्दी नहीं लेनी अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी नहीं है तो आप कीचन वाली हल्दी ले सकते हो जिससे आप खाना बनाते हो लेकिन आपने वो भी चुटक कम लोग जानते हैं अब हमने इसको अच्छे तरीके से मेक्स करके आदा घंटा रेस्ट के लिए छोड़ देना है अब आदा घंटा हो गया हमारे फेस पैक को बने अब हमने इसको लगाना कैसे है इसको लगाने से पहले make sure आपका फेस बिल्कुल साफ हो फेस के ऊपर किसी तरह का कोई मेकप ना लगा हो या आप बाहर से ना आए हो यानि की चेहरे के उपर किसी तरह की धूल मिट्टी नहीं होने चाहिए तब ही आपको आपके फेस पैक के पूरे बैनिफिट मिलेंगे प्रेंड यहां मैं आपको एक बात और बोलूं जिन लोगों को दही सूट नहीं करता बहुत सारे ऐसे लोग जो जिनको दही से एलर्जी है या उनको सूट नहीं करता उनके चाहरे के उपर दाने निकलाते हैं तो यहाँ पर देही को skip करके गुलाब जल में इसकी पेस्ट को तियार कर लीजिए बाकी सारे इंग्रीडियंट सेम रहेंगे देही की जगा वो गुलाब जल ले लें ठीक है जी अब हम अपना फेस पैक लगाएंगे यह फेस पैक एंटी एजिंग बरपूर होने के साथ साथ हमारे चहरे के उपर ग्रो लाएगा चहरे के दाग धब्वों को लाइट करके स्किन को ब्राइट बनाएगा यह हमारे स्किन को नेच्रल तीके से मॉस्ट्राइज भी करेगा वीडियो देखते देखते अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिए आपका एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेशन देता है कि मैं आप सभी के लिए और अच्छी अच्छी वीडियो बनाऊं अगर आप पहली बार चैनल पर आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए पास बने बैल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि जब मैं नई वीडियो डालू उसकी नोटिफिकेशन आपको बहुत असानी से मिल जाए फ्रेंड्स इस पेस पैक को आईले सकीन वाले ड्राय सकीन वाले नौरमल सकीन वाले एकने मुहासे वाले भी इसको बहुत आराम से लगा सकते हैं फ्रेंड्स जिन लोगों के फेस के उपर एक्ने मुहासे निकलते हैं मैं उनको बता दूँ कि वो गर्मियों में अपने फेस को साधे पानी से कम से कम पांस से छे बार वाश किया करें वाश करने के बाद वाटर वेस मॉस्चराइजर भी जरूर लगाएं इससे आपकी स्कीन हमेशा फ्रेश रहेगी आपकी स्कीन देखिए फ्रेंड्स मैंने साधे पानी से बोला है यह निकिए आप हर बार फेस वोश का इस्तेमार करें उससे तो आपकी स्कीन के नेच्रो और निकल जाएंगी जिससे पहले तो कुछ टाइम तो आपकी स्कीन आपक से वाश करने से ठीक है जी और रात को सोते समय अपने फेस को वाश करने के बाद कोई ना कोई क्रीम जुरूर लगा रात को जब आप की खिए्ट अपने इंग्रीडियन्ट से अलर्जिय उनकी स्किन को नुकसान हो सकता वरना ये हर किसी के लिए बहुत बेनिफिट देगा ठीक है जी देखिए फ्रेंट्स फेस पैक लग चुका है अब मैं आपको मिलती हूं दस मिनट के बाद देखिए फ्रेंट्स दस मिनट हो गया है मैं अपने फेस को साफ करके दिखाती हूं आप रिजल्ट देखिए बहुत ही खुबसूरत रिजल्ट आता है देखिए अमेजिंग अब मैं अपने face को wash करके आती हूँ और आपको दिखाते हूं इसका final result result बहुत प्यारा result है अब time अपनी skin को musterize करने का मैं अपनी skin को musterize करने के लिए अपना बनाया मौस्चराइजर ले रही हूँ आप भी face को wash करने के बा Questions को musterize जरूर किया किजिए तो आप भी इस प्यारे से अमेजिंग से फेस्टेक को बनाएं अपने चहरे को बुड़ापे से बचाएं तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई